Welcome friends to our YouTube channel excellence academy में। तो बेटा आज हम real analysis में सबसे पहले epsilon के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो बेटा जिन बच्चों ने real analysis को स्टार्ट कर लिया होगा, बुक अपनी अपनी बुक्स में इस सिंबल को देखा होगा epsilon, ठीक है, तो उनको थोड़ी सी दिक्कत आई होगी, भाई ये अब epsilon क्या आ गया हमारे पास, ठीक है। तो ये बेटा अगर आपको epsilon के बारे में ना इस लाइन का मतलब पता नहीं चला तो real analysis आपका पूरे के पूरे साल में, आपका पूरे के पूरे सेमेस्टर में एक बहुत ही बड़ा सिर दर्द बनने वाली है। अगर आपको एक बार इसके बारे में पता चल गया तो आपकी real analysis का जो सब्जेक्ट है वो काफ़ी ईजी हो जाएगा। तो आज मैं आपको वही बताने वाला हूँ कि epsilon होता क्या है और इसको हम जो हम थ्योरम्स के प्रूफ करते हैं तो इसको हम किस तरह से यूज़ करते हैं। अगर एक बार ही आपको इस epsilon के साथ काम करना आ गया ना तो real analysis आपके लिए बेटा बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाएगी। तो अगर आप स्टार्टिंग से ही इस पर पकड़ रखोगे अपनी, ठीक है, तो real analysis ईजी हो जाएगी। तो देखिए आपको जनरली मिलेगा क्या बुक्स में, ये बेटा epsilon होता है, दैट इज़ ये हमारे पास जो ये सिंबल है ये एक बेटा ग्रीक वर्ड है, तो इसको ही ग्रीक लैंग्वेज से लिया गया है और इसको हम epsilon बोलते हैं। तो मैथमेटिक्स में इसको हम किस तरह से लिखते हैं, तो जनरली जब भी हमारा कोई भी प्रूफ स्टार्ट होता है तो उसमें हम क्या लिखते हैं, let epsilon greater than zero be any arbitrary real number. तो बेटा यहाँ पे सबसे पहले दो बातें इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहले ये वाली epsilon ग्रेटर देन ज़ीरो, फिर यहाँ पे be any arbitrary then real number. तो सबसे पहले आपको पता है कि ग्रेटर देन ज़ीरो मतलब कि वो जो epsilon है हमारे पास वो क्या होने वाला है, हमारे पास एक positive Real Number. ये क्या होने वाला है, एक positive Real Number होने वाला है। और साथ में उसने बोल दिया आर्बिट्रेरी। तो बेटा आर्बिट्रेरी का मतलब क्या है कि आप epsilon को कुछ भी मान सकते हो, आप epsilon को कुछ भी मान सकते हो, that is the be any positive real number. कुछ बच्चों को ये कंफ्यूजन होती है कि epsilon सिर्फ और सिर्फ हम छोटा ही लेते हैं, बट बेटा ऐसा कुछ भी नहीं है। आप epsilon को छोटे से छोटा Real Number भी मान सकते हो और बड़े से बड़ा Real Number भी आप epsilon को मान सकते हो। वो अलग बात है, epsilon का जो यूज़ होता है हमारे पास वो इन्फानाइटली स्मॉल क्वांटिटीज़ के लिए यूज़ करते हैं हम real analysis में। बट यहाँ से अगर हम देखें बी एनी आर्बिट्रेरी, तो यहाँ से आपके पास epsilon कुछ भी हो सकता है। तो सबसे पहले हमने ये लिखा कि epsilon क्या है, एक positive Real Number है। और आर्बिट्रेरी का मतलब क्या है बेटा कि अब आप एक यहाँ पे अगर आपने ये लिख दिया ना तो आगे का जो आपका प्रूफ चलेगा उस पर मानकर चलेंगे कि भाई ये जो epsilon है आपके पास वो हर एक Real Number के लिए वैलिड है। मतलब कि हम इसको कलेक्टिविटली सारे के सारे जितने भी positive Real नंबर्स हैं उन सारे के सारे Real नंबर्स को एक ही साथ मानकर आगे प्रूफ बढ़ रहे हैं कि जो चीज़ सिर्फ एक, जैसे कि मैंने epsilon is equal to zero point one के लिए उसको माना है, उसके लिए वैलिड है, तो वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन के लिए भी रिज़ल्ट वैलिड होगा। सिर्फ ये नहीं है कि वो सिर्फ एक पर्टिकुलर वैल्यू के लिए वैलिड होगा, जितने भी हमारे पास positive Real नंबर्स हैं वो कलेक्टिविटली उन सभी के लिए प्रूफ करते हैं। हम सिर्फ एक सिंगल Real Number के लिए प्रूफ नहीं करते, वो सारे के सारे जितने भी positive Real नंबर्स हैं उन सभी के सभी के लिए हमारा प्रूफ चलता है। तो उसमें हम epsilon को कुछ भी मान सकते हैं zero point one, zero point zero one, क्योंकि वो कोई भी आर्बिट्रेरी Real Number हो सकता है। तो बेटा हम बात कर रहे थे कि आप जो epsilon है ना वो उसको ये भी मान सकते हो, और अगर आपको नीड है प्रूफ में तो आप इसको ये भी ले सकते हो और आप इसको ये भी ले सकते हो। मतलब कि आप epsilon को छोटे से छोटा नंबर भी ज्यूम कर सकते हो और आप epsilon को वन भी ले सकते हो, आप epsilon को वन बाई टू भी ले सकते हो, आप epsilon को टेन भी ले सकते हो, आप epsilon को ten raise to power two hundred, मतलब कि वो आर्बिट्रेरी है यार, कुछ भी positive नंबर हो सकता है। और जो प्रूफ के लिए वो चीज़ हमारे पास वैलिड रहेगी वो सभी के सभी के लिए वैलिड रहेगी। तो ऐसा नहीं होता कि वो किसी के लिए भी वैलिड है, सिर्फ एक पर्टिकुलर नंबर के लिए वैलिड होता है। तो epsilon का बेटी का हम जल्दी ऐसे ही यूज़ करेंगे कि epsilon भी यानी आर्बिट्रेरी Real Number, वो कोई भी आर्बिट्रेरी Real Number हो सकता है, छोटे से छोटा बड़े से बड़ा। बट बेटा real analysis में हम जो epsilon का यूज़ करते हैं वो ऐसे यूज़ करते हैं एज अ इन्फानाइटली स्मॉल क्वान्टिटीज़ के लिए, कि इसका काम आपके पास real analysis में क्या दिखेगा कि epsilon आप छोटे से छोटा Real Number भी ले सकते हो। मतलब कि अगर मैं कोई एक रिज़ल्ट लिख रहा हूँ, जैसे मैं आपको एक रिज़ल्ट के थ्रू बताता हूँ, ठीक। अब देखिए मैंने एक स्टेटमेंट लिखी यहाँ से आ, कि मेरे पास कोई भी दो नंबर हैं, से ए एंड that is हमारे पास एक स्टेटमेंट है that is mod of L minus L dash, वो क्या है, लेस देन epsilon है for all epsilon greater than zero. अगर बेटा ये मैंने स्टेटमेंट लिखी है कि वो क्या बोल रहा है कि यहाँ से L माइनस एल डैश, हमारे पास दो Real नंबर्स हैं और उनके बीच में जो ये डिफरेंस है, उनके बीच में जो भी ये डिफरेंस होगा और positive डिफरेंस आए, इसीलिए मैंने क्या लगा दिया मोड। वो बोलता है कि वो लेस देन epsilon है for all epsilon greater than zero के लिए। तो बेटा इसका मतलब क्या हुआ कि जो इन दो नंबर्स के बीच में ये डिफरेंस रहेगा वो हर एक positive Real Number से कम है।
अगर मैं ये बात करूं कि इसका जो ये डिफरेंस है वो 0.1 से भी क्या है, कम है। एल माइनस एल डैश, इन दोनों का जो डिफरेंस है वो हमारे पास 0.01 से भी कम है। इन दो नंबर्स का जो डिफरेंस है वो 0.001 से भी कम है। इवन कि अगर मैं ये बात करूं कि इन दो नंबर्स का जो डिफरेंस है मेरे पास वो 0.000000001 से भी कम है। मतलब कि जितने भी यहाँ पे positive Real Number हमारे पास आ सकते हैं उनका इस नंबर का डिफरेंस जो है वो उनसे कम है। तो ऐसे ही आपके पास सिर्फ ये सिर्फ एक पर्टिकुलर epsilon जो हम लेते हैं, सिर्फ एक पर्टिकुलर Real Number नहीं होता, आप जो भी छोटे से छोटा सोच सकते हो उसके लिए वैलिड होगा। जनरली हम इसको छोटे स्मॉल क्वांटिटीज़ के लिए ही उसका एक इम्पोर्टेंस आती है उसकी, बट कुछ भी हो सकता है, वो छोटे से छोटा एंड बड़े से बड़ा, कोई भी Real Number है वो हमारे पास हो सकता है। अब देखिए अगर इसको ही थोड़ा सा देखें कि हमने ये बोल दिया कि अब इन दो नंबर्स का जो डिफरेंस है वो हमारे पास क्या है, हर एक नंबर हर एक positive नंबर से छोटा है। तो बेटा यहाँ से हमारे पास क्या रिज़ल्ट आएगा कि यहाँ से उस नंबर को, इस चीज़ को क्या होना पड़ेगा, ज़ीरो के इक्वल होना पड़ेगा। इसके अलावा इसके पास और कोई चॉइस नहीं है। तो यहाँ से मेरे पास क्या आ जाएगा, L is equal to L dash. तो बेटा ये सबसे मेजर हमारे पास एक मेथड है जिससे हम थ्योरम्स को प्रूफ करते हैं। तो real analysis में बेटा अगर आपको कोई भी दो Real नंबर्स को इक्वल प्रूफ करना होता है, क्या करना होता है, कोई भी दो Real नंबर्स को इक्वल प्रूफ करना होता है, तो उसका प्रूफ देखिए अब कैसे करते हैं हम। तो हम लेट कर लेंगे कि epsilon जो है greater than zero be any arbitrary Real Number. हम ये मान लेंगे कि जो epsilon है वो मेरे पास कोई भी आर्बिट्रेरी Real Number है। तो मींस अब मैं जितने भी positive Real Number हैं वो सारे के सारे कलेक्टिविटली अपने साथ लेकर चलूँगा। इसको आपको पकड़ कर रखना है कि जितने भी आप positive Real Number सोच सकते हो, छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा, उसको मैं कलेक्टिविटली साथ लेकर चलूँगा। और सभी को सभी को मतलब कि सिर्फ एक कोई भी पर्टिकुलर Real Number मान लेते हैं, उसमें से कोई भी मान लेते हैं कि वो epsilon है, और अगर एक के लिए वो रिजल्ट वैलिड होगा तो that means वो सारे के सारे जो हम नंबर्स लेकर चले थे उनके लिए वैलिड होगा। और अगर स्टार्टिंग से आप ये लेकर चलोगे और आगे अगर आप ये शो कर दो कि ये दो नंबर्स का जो मोड है वो लेस देन क्या है, epsilon, अगर आप ये शो कर दोगे तो यहाँ से क्या प्रूफ हो जाएगा, L is equal to L dash. ये सबसे इंपॉर्टेंट मेथड है थ्योरम्स में कि अगर आपको real analysis में कोई भी दो नंबर्स को इक्वल शो करना होता है तो आप कैसे शो करते हो कि उन दो नंबर्स का मोड का डिफरेंस मोड क्या है, लेस देन है epsilon. मतलब कि उन दो नंबर्स का जो डिफरेंस है वो हर एक positive Real Number से छोटा है। अगर वो हर एक positive Real Number से छोटा है तो that means उनका जो ये डिफरेंस होगा इसको किसके इक्वल होना पड़ेगा, ज़ीरो के। अगर मोड ज़ीरो आ रहा है इन दोनों का तो it means वो दोनों नंबर्स को क्या होना पड़ेगा, इक्वल होना पड़ेगा। तो बेटा ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, इस पे आपको पकड़ बनाकर रखनी है। और नेक्स्ट लेक्चर में हम आपको इसका जो है प्रूफ है वो करवा दूंगा, बहुत ही ईजी सा प्रूफ है और आपको पता भी चलेगा कैसे हम epsilon को यूज़ कर रहे हैं। तो अगला लेक्चर बेटा हमारा ज़रूर देखें। और इससे पहले वाले लेक्चर के मैंने आपको बुक्स के बारे में बताया हुआ है कि real analysis को स्टडी कैसे करना है, कैसे आपने, अ, बुक कौन-कौन सी बुक्स को फॉलो करना है, तो वो पहली वाली वीडियो भी आप ज़रूर देखें हमारी।